अगर किसान भाइयों आपके धान की ग्रोथ रुक चुकी है या फिर आपके जो धान की ग्रोथ है वह बहुत धीमे हो रही है और आप अपने धान की जो ग्रोथ है वह बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम खर्चे में बढ़ाना चाहते हैं, तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है किसान भाइयों। आज इस वीडियो में हम आपको ऐसे दो खास उर्वरकों के बारे में बताएंगे जिनका इस्तेमाल किसान भाइयों अगर आप अपने धान की फसल में करेंगे तो आपकी जो धान की रुकी हुई ग्रोथ है वह मात्र 10 दिन में ही बढ़ना शुरू हो जाएगी। तो अगर आप भी अपने धान की ग्रोथ बढ़ाना चाहते हैं और आप जानना चाहते हैं कि वह कौन से दो खास उर्वरक हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो इन्फॉर्मेशन आपको अधूरी ही मिलेगी। साथ ही अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देखने आए हैं किसान भाइयों तो सब्सक्राइब करके भी बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। इस चैनल पर हम आपके लिए धान की खेती संबंधित सभी छोटी बड़ी जानकारी की वीडियो निरंतर लाते रहते हैं। किसान भाइयों, पिछले कई वीडियो में बहुत सारे किसान भाई कमेंट में पूछ रहे थे कि ये बताइए हमारी जो धान की ग्रोथ है वह रुक गई है या फिर उनकी जो धान की ग्रोथ है वह बहुत धीमे हो रही है। किसान भाइयों, जब भी धान की ग्रोथ स्लो होती है या फिर धान की ग्रोथ रुक जाती है तो उसमें कल्लों की संख्या ज्यादा नहीं मिलती किसान भाइयों, हरा भरापन खत्म हो जाता है, इससे आगे चल के किसान भाइयों हमको अच्छी पैदावार नहीं मिलती। तो सबसे पहले किसान भाइयों आइए जानते हैं कि जो धान की ग्रोथ है उसके रुकने के कौन कौन से ऐसे कारण हैं जिस कारण किसान भाइयों आपकी जो धान की ग्रोथ है वह रुक गई है। किसान भाइयों, जो सबसे पहला कारण है, सबसे प्रमुख है, यह है पोषक तत्व की कमी। जी हाँ किसान भाइयों, अगर आप अपने धान की फसल में सही समय पर सही मात्रा में उर्वरक नहीं डालेंगे तो निश्चित ही किसान भाइयों भविष्य में आपको इस समस्या का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले किसान भाइयों आइए जानते हैं कि कौन-कौन से उर्वरकों की आवश्यकता होती है। जब किसान भाइयों आप धान की रोपाई करते हैं उसके 6 से 7 दिन के अंदर ही आपको नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और जिंक इन उर्वरकों को आपको अवश्य ही डालना चाहिए। तब किसान भाइयों शुरुआती अवस्था से आपकी जो धान की ग्रोथ है वह अच्छी रहेगी, साथ ही जड़ों का विकास बहुत अच्छे से होगा, आपकी धान की फसल शुरुआती अवस्था से हरी भरी बनी रहेगी। लेकिन अगर आप सही मात्रा में सही समय पर इन उर्वरकों को नहीं डाल पाते हैं किसान भाइयों तो धान की ग्रोथ काफी ज्यादा धीमी हो जाती है या फिर आगे चल के रुक जाती है। लेकिन इस समय पर आप क्या कर सकते हैं, आइए आप उसके बारे में जानते हैं। अगर किसान भाइयों आपके धान की ग्रोथ रुक गई है, आप उसको बढ़ाना चाहते हैं तो आपको लेना है किसान भाइयों लगभग 30 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया और उसके साथ में किसान भाइयों आपको लेना है एक अच्छा सा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स लगभग 5 केजी। उसके लिए आपको इस्तेमाल करना है सागरिका का। इन दोनों को किसान भाइयों एक में मिलाकर अपने धान के खेत में इसका बुरकाव कर देना है। इसका रिजल्ट किसान भाइयों मात्र आपको 10 दिन के अंदर ही दिखना शुरू हो जाएगा। अभी तक जो आपकी धान की ग्रोथ रुकी हुई है किसान भाइयों वह बहुत तेजी के साथ बढ़ना शुरू हो जाएगी।
10 दिन के अंदर ही किसान भाइयों इसका रिजल्ट आपको दिखने लगेगा। इसके साथ ही किसान भाइयों और भी बहुत सारे लाभ होने वाले हैं। जैसे अगर आपके धान की फसल में कल्लों की संख्या कम है किसान भाइयों, वह भी काफी ज्यादा बढ़ने वाली है। बहुत तेजी के साथ किसान भाइयों कल्लों की जो निर्माण की प्रक्रिया है वह शुरू हो जाएगी। साथ ही अगर आपके धान फसल में हरियाली कम है, पत्तियों में किसान भाइयों पीलापन है, वह भी बहुत जल्दी दूर हो जाएगा। आपकी जो धान की बढ़वार है वह भी बहुत तेजी के साथ होना शुरू हो जाएगी। यह सब प्रक्रिया होगी किसान भाइयों तो आगे चलकर आपको अच्छी पैदावार धान की फसल से मिलने वाली है। तो इतनी ही मात्रा में किसान भाइयों इन दोनों उर्वरकों को आपको इस समय पर डालना है। इनका रिजल्ट किसान भाइयों बहुत ही चमत्कारी आपको मिलने वाला है। उम्मीद है किसान भाइयों मैं आपको एक अच्छी और सच्ची जानकारी दे पाया हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।